ये तस्वीरें इस वक्त आपको आयोध्या से दिखा रहे हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात आयोध्या पहुंचे हैं और इस वक्त भगवान की आरती कर रहे हैं तस्वीरें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात की इस वक्त आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में प्रचंड जीत के बाद पहली बार अयोध्या पहुँचे हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात और इस वक्त तस्वीरें आपके सामने हनुमान गढ़ी में बजरंग बली का आशिरवाद ले रहे हैं पूरे विदिविधान के साथ पूजा आर्चना कर रहे हैं वीर बजरंगी की मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात ये तस्वीरें इस वक्त आपके सामने हैं तो हनुमान गढ़ी आयोध्या अगर पहुँचे हैं तो यहां दर्शन करने के लिए मुख्यमंत्री हर बार जाते हैं और जरूर जाते हैं क्योंकि कहा जाता है कि आयोध्या में बिना हनुमान गड़ी पर मत्था ठेके या बिना हनुमान जी का आश्विरवाद लिए कोई भी अन्यकाद्या नहीं किया जाता और इसलिए सबसे पहले हनुमान गड़ी की तस्वीर और साथ-साथ रामलला की तस्वीर भी आप मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जब पहुँचे तो उन्हें आचारी असतिंद्र दास जो की मुख्य पुजारी है रामलला के उन्होंने पूजा अर्चना करवाई खुद महंत हैं गौरक्षपीच के योगी आदित्यनाथ संत हैं और भगवान के दर्वार में हमेश आशिरवाद जरूर लिया और अब जब दूसरी बार कुर्सी समाली है तो एक बार फिर से आयुध्या पहुचे हैं अनुमान गड़ी भी पहुचे महावीर अनुमान का आशिरवाद लिया और इसके बाद रामलला के दर्वार में भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आरती की पूझा अरचना की उत्तर प्रदेश की खुशाली के लिए आशिरवाद मांगा और ये तस्वीरे आपके सामने एक तरफ जहान उमान गड़ी में जो यहां के महंत हैं राजूदास वो पूझा अरचना करा रहे हैं दूसरे तरफ आचारी सफेंद्र दास जो राम अब से कुछी देर पहरे आयोध्या पहुँचे और पहले अनुमान गड़ी गए फिर राम लला के दर्शन किये उत्तर प्रदेश में चुनाव जीतने के बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात का ये पहला आयोध्या दौरा है और आयोध्या में अन्यकादियों से पह कोई भी कादिय संपन नहीं होता है इसीर ये सबसे पहले जो लोग आयोध्या जाते हैं वो पहले हनुमान गड़ी में मत्था टेकते हैं वीर बजरंगी का आशिरवाद लेते हैं तो पहली तस्वीर वो है जहां पर पूजा आशना करते हुए मुख्यमंत्री योगी आदि अबलोड़ इन वो